हेलो बच्चों, welcome to Edu Mansion. मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता और मैं आप लोगों को आज बताने जा रहा हूं कि Sainik School E Counselling के ROUND 1 का रिजल्ट कब आएगा और आपको कैसे उसे देखना है। एक और चीज मैं आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो के अंदर में कि आप खुद कैसे वेबसाइट पर जाकर खुद चेक कर सकते हैं कि ROUND 1 का रिजल्ट आया है या नहीं आया है। ये सारा डिटेल आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा, तो वीडियो पे बने रहें एंड तक और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि Sainik School और Navodaya Vidyalaya से रिलेटेड सारा डेटा आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको न्यू टैब खोलना है। किसी भी ब्राउजर में आप खोल सकते हैं, क्रोम पे खोल सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एज पे खोल सकते हैं, सफारी पे खोल सकते हैं। आपको गूगल सर्च पे जाना है या किसी भी और दूसरे सर्च पे आप जाइए और वहां पर सर्च करिए Sainik School E Counselling. देखिए, जैसे यहाँ पर Sainik School E Counselling है, उस पर मैंने क्लिक किया। Sainik School E Counselling के बाद यहाँ पर ही जो पहला पहला लिंक आ रहा है, इस लिंक पे क्लिक करिए। यहाँ पर वेबसाइट है P S A dot N C O G dot G O V dot in. इसको हमने क्लिक किया। क्लिक करते ही ये कुछ ऐसा आप लोगों को इंटरफेस दिखाई देगा। ये इंटरफेस में आपको समझना क्या है कि यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर राइट साइड में यहाँ पर देखिए kindly visit, kindly visit, keep visiting portal for round 1 seat allotment result और अदर अपडेट्स। यानी कि ये कहना चाह रहा है कि देखिए ROUND 1 का जो भी सीट अलॉटमेंट है वो अभी तक आया नहीं है, लेकिन आपको डेली आके वेबसाइट चेक करना है ताकि आपको पता चल पाए कि रिजल्ट आया है कि नहीं। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि रिजल्ट नहीं आया है आज के डेट पे। जैसे रिजल्ट आएगा मैं एक छोटा सा वीडियो बना के आपको क्लिप डाल दूंगा, मैं दिखा भी दूंगा कि रिजल्ट में किस तरीके से चीजें शो हो रही हैं। तो आप चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर आप खुद इस वेबसाइट के अंदर में पता कर सकते हैं कि ROUND 1 का रिजल्ट आया है कि नहीं, और ROUND 1 ही क्यों, राउंड 2, राउंड 3, राउंड 4, चारों राउंड्स के रिजल्ट के बारे में जो भी डिटेल्स हैं वो वेबसाइट में आप खुद चेक कर सकते हैं। मैं आपको सिखा देता हूं कैसे। देखिए यहाँ पर ऊपर में लिखा हुआ है काउंसलिंग प्रोसेस, ये इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ, ये जूम हो जा भैया, बड़ा हो जा, ठीक है। यहाँ पर ऊपर में आपको दिख रहा है काउंसलिंग प्रोसेस। इस काउंसलिंग प्रोसेस में देखिए जैसे आप आइएगा तो नीचे दिखता है काउंसलिंग शेड्यूल, ठीक है। यहाँ पर आ, ये कुछ गड़बड़ हो गया क्या, क्लिक क्यों नहीं हो रहा है? एक बार ट्राई करते हैं इसको। काउंसलिंग फिर से इसको एक बार रीलोड कर देता हूँ, शायद कुछ इशू आ रहा है वेबसाइट पे। यहाँ पर हाँ, ये काउंसलिंग शेड्यूल आया काउंसलिंग प्रोसेस के अंदर में, इस पर क्लिक करिएगा तो ये क्लिक करते ही देखिए कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर वेबसाइट में कुछ दिखाई देगा, जहां पर आप समझ सकते हैं कि इस इंटरफेस में कुछ लिखा हुआ है जो सिंपल शब्दों में लिखा है। मैं एक बार बस आपको समझा देता हूं ताकि आपको किसी भी इससे रिलेटेड चीज पे डाउट ना हो। हालांकि आप खुद ही समझदार हैं, आप खुद समझ सकते हैं अगर थोड़ी भी आपकी अंग्रेजी अच्छी है तो। यहाँ पर बोले रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग का स्टार्ट डेट था 6 मार्च को, और 6 मार्च को स्टार्ट हो चुका था 4 बजे।
हालांकि हमने देखा ही था कि 6 मार्च को और 7 मार्च को बहुत ज़्यादा वेबसाइट डाउन चल रहा था, तो उस टाइम पे हम कर नहीं पाए थे रजिस्ट्रेशन, बट ठीक है रजिस्ट्रेशन ओवरऑल कंप्लीट हो गया थर्टीन मार्च तक। थर्टीन मार्च को लास्ट डेट था। और उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सीट एलोकेशन रिजल्ट, जो कि ब्लैंक है, खाली है, यानी कि अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। और आगे वेरिफिकेशन जो दिया हुआ है मेडिकल वगैरह का, उसका भी स्टार्ट डेट और लास्ट डेट के बारे में डिटेल्स नहीं दिया हुआ है। तो आपको समझना क्या है कि होगा क्या, जैसे ही अलॉटमेंट होगा सीट का, यानी कि रिजल्ट आएगा ROUND 1 का, तो यहाँ पर रिजल्ट की डेट लिखा जाएगी कि हाँ भैया रिजल्ट आ गया है। उसके बाद आपको ROUND 1 के बाद वेरिफिकेशन के लिए कॉल, मेडिकल का कॉल आएगा आपको Sainik School के साइड से, आपको ईमेल में भी आ सकता है, एसएमएस में भी आ सकता है, और आपको बाई फोन भी बुला सकते हैं वो कि भैया ये डेट है, इतने तारीख को इतने टाइम पे आपको इस जगह पर आके अपना मेडिकल चेकअप कराना है। तो वो डेट्स भी यहाँ पर लिखे हुए रहेंगे। जैसे ही मेडिकल कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ROUND 2 फिलअप करने का ऑप्शन आएगा E counseling के अंदर में, और फिर ROUND 2 में आप फिलअप कर सकते हैं। और वैसे ही फिर ROUND 2 का रिजल्ट आएगा और करते करते ROUND 4 तक आप जा सकते हैं। अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं ROUND 1 के रिजल्ट से तो ROUND 2 में जाइए, ROUND 2 के रिजल्ट से सेटिस्फाइड नहीं तो ROUND 3 के रिजल्ट में जाइए। यानी कि आपके सेटिस्फेक्शन पे डिपेंड करता है कि आप आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। आपने जो भी 10, 14, 15 जितने भी Sainik School आपने अलॉट किए होंगे, आपने भरे होंगे E counseling में, उसके अकॉर्डिंगली आपको Sainik School मिलने वाला है। तो I think कि आपको सारा कुछ समझ आ चुका होगा कि आपको किस तरीके से चेक करना है कि काउंसलिंग का रिजल्ट कब आता है, कैसे आता है। मैं बता दूं कि कोई भी डेट अनाउंस नहीं हुई है Sainik School के साइड से कि कब ROUND 1 का रिजल्ट आएगा, बट आप कुछ दिन वेट कर लीजिए, कुछ दिन के अंदर में ही रिजल्ट आ जाएगा डेफिनेटली। और वो रिजल्ट आते ही मैं आप लोगों को तुरंत के तुरंत बता दूंगा। तो इसके लिए आप क्या करिए, मेरा जो ग्रुप है WhatsApp का और टेलीग्राम का, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो ज्वाइन कर लीजिए, ताकि मैं वहां पर आपको तुरंत के तुरंत मैसेज डाल दूं कि भाई साहब रिजल्ट आ चुका है। I think इतना सफिशिएंट था नॉलेज आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों का कोई भी क्वेरी है वो क्लियर हो जाए। अगर फिर भी कोई डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन पे जाइए प्लीज, वहां पर आप कुछ भी कमेंट करिए, मैं रिप्लाई करूंगा, आपके डाउट्स क्लियर करूंगा। साथ ही साथ में अगर आप Sainik School और Navodaya Vidyalaya की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारा ऐप है जहां पर फ्री रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं बिना किसी पैसों के। वहां ऐप पे जाइए, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और आप प्ले स्टोर पे जाके edu mansion नाम सर्च कर सकते हैं, वहां पर भी आपको ऐप मिल जाएगा। फ्री रजिस्ट्रेशन है, रजिस्टर करिए, वहां पर कोर्सेस अवेलेबल हैं, उसमें फ्री कंटेंट है, उसको आप देख सकते हैं, उसका फायदा उठा सकते हैं। तो I think आप लोगों को अभी सब कुछ क्लियर है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेष्ठ सर की क्लास। टाटा, बाय बाय, जय हिंद।